अगर आपने फ़िलहाल में अभी कोई Hosting सर्विस और डोमेन खरीदा है अपने किसी बिजनेस के लिए या किसी कंपनी के लिए और आप सोच रहे हैं उसके लिए एक professional email ID बनाने की, तो ये वीडियो आपके लिए है। इस video में हम जानने वाले हैं कि कैसे किसी Hosting सर्विस के साथ मिलने वाले डोमेन के लिए हम एक professional email ID बनाते हैं। तो Hosting और डोमेन कैसे परचेज करना है इसके लिए एक वीडियो मैं पहले बना चुका हूं। आप ऊपर आई बटन पे जाके और नीचे डिस्क्रिप्शन में भी देख सकते हैं कि कैसे इस समय आप ब्लैक फ्राइडे सेल का फायदा उठा सकते हैं। तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके जा सकते हैं होस्टिंगर की website पर और वहां पर अभी ब्लैक फ्राइडे सेल चल रही है, उसका आप फायदा उठा सकते हैं। कोई भी Hosting सर्विस आप खरीदेंगे तो उसके साथ में आपको एक ईमेल एड्रेस फ्री में दिया जाता है। अब इस ईमेल एड्रेस से कैसे हम एक professional email बनाते हैं अपने बिजनेस के लिए, यही जानने वाले हैं हम इस video में। चलिए जल्दी से सीख लेते हैं कैसे बनाते हैं।
तो जैसे कि मैंने आपको पिछले video में बताया था कि होस्टिंगर पे इस समय ब्लैक फ्राइडे सेल चल रहा है और आप यहाँ से जो भी Hosting सर्विस खरीदते हैं उसके साथ में आपको एक फ्री ईमेल दिया जाएगा। यहाँ पे आप देखिए, अगर आप 79 वाला सर्विस खरीदते हैं तो भी आपको यहाँ पे ईमेल अकाउंट मिलेगा, एक ईमेल अकाउंट। और अगर आप 139 वाली जो Hosting यहाँ से परचेज करते हैं तो भी आपको यहाँ पे एक फ्री ईमेल अकाउंट मिलेगा। आगे की डिटेल आप यहाँ पे ऐड टू कार्ट करके पता कर सकते हैं कि आप वन, जो 139 वाला प्लान है वो 48 महीने का मिलता है। और यहाँ पे अगर आप इसके साथ में एक coupon code my big guide use करते हैं तो आपको यहाँ पर जो 7% का डिस्काउंट है वो भी और मिल जाता है। फिलहाल में अगर आप इसमें से कोई भी सर्विस परचेज करेंगे तो आपको एक ईमेल अकाउंट फ्री मिलेगा। अब ये ईमेल अकाउंट यूज़ कैसे करना है यही हम समझ लेते हैं। तो बाकी सारी प्रोसेस पूरी करने के बाद में जब आप अपने Hosting पैनल पे आएंगे तो आपको यहाँ पे आपने जितने भी डोमेन खरीदे होंगे या Hosting सर्विसेज खरीदी होंगी वो आपको यहाँ पे उनकी लिस्ट मिल जाएगी। अब आपको यहाँ पे ऊपर पैनल पे दिखाई देगा डोमेन्स। अब ये वो डोमेन होंगे या तो आपने उनको परचेज़ किया होगा या फिर आपको Hosting के प्लान के साथ में फ्री मिले होंगे, क्योंकि होस्टिंगर में जो कुछ प्लान है उनके साथ में आपको डोमेन भी फ्री मिलता है और एसएसएल सर्टिफिकेट भी फ्री मिलता है। तो यहाँ पे आपको उनकी एक लिस्ट मिल जाएगी। मान लीजिए हम ये mybigguide.in जो है ये हमारे पास एक डोमेन है और इसके लिए हमें एक फ्री ईमेल अकाउंट बनाना है। अब फ्री ईमेल अकाउंट की क्यों ज़रूरत हमें पड़ी कि आमतौर पर जब भी आप कोई बिजनेस करते हैं तो उसके लिए आप अपने जो यूज़र्स होते हैं उनको ईमेल प्रोवाइड कराते हैं। वो ईमेल या तो आप जीमेल पे बना लेते हैं या किसी और सर्विस पे बना लेते हैं, तो उसके पीछे उस सर्विस का नाम लिखा हुआ आता है। तो अगर आप सोच के देखिए आपकी शॉप का नाम है और शॉप के नाम के पीछे at the rate Gmail dot com लिखा है तो वो उतना प्रोफेशनल नहीं रहता है। लेकिन अगर आपने आ, कोई डोमेन लिया है आपकी शॉप के नाम से या आपके बिजनेस के नाम से, और अगर आप अपने बिजनेस के नाम से कोई भी मेल कर रहे हैं तो आप अधिक प्रोफेशनल दिखाई देता है। तो अगर आप डोमेन खरीद रहे हैं, Hosting खरीद रहे हैं, तो ये फ्री आपको सर्विस मिल जाएगी। यूज़ इसका करना बहुत आसान है। मैंने आपको बताया कि आपको डोमेन्स पे जाना है और अपने डोमेन नाम को यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। जैसे क्लिक करेंगे तो ये एक पैनल आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पे नीचे आपको मैनेज your mail का ऑप्शन दिखाई देगा। दूसरा ऑप्शन आपको यहाँ पे क्रिएट your website का दिखाई देगा, यहाँ पे नहीं जाना है, तो यहाँ पे जाना है मैनेज मेल वाले पे।
इस पर आपको क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद में यहाँ पे आपको एक ऑप्शन और दिखाई देगा, क्रिएट न्यू ईमेल अकाउंट, और दूसरा ऑप्शन आपको मिलेगा मेल प्लान डिटेल्स। तो ये आपको आपके जो आपने प्लान लिया है उसकी डिटेल आपको यहाँ पे दिखाएगा और यहाँ पे आप लगभग 100 ईमेल अकाउंट्स बना सकते हैं। आपके यहाँ पे अगर मान लीजिए 20 एम्प्लॉयज़ हैं, 50 एम्प्लॉयज़ हैं, तो उनके लिए अलग-अलग ईमेल अकाउंट बना के उनको प्रोवाइड करा सकते हैं और अपनी मेल को एक्सेस करने के लिए आप mail dot Hostinger dot com पर जा सकते हैं। ये भी मैं आपको बाद में बताऊंगा कि कैसे जाना है। तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे ऐड ईमेल अकाउंट पे और यहाँ पे आप देखिए कि मेरे डोमेन का नाम यहाँ पे दिख रहा है और आगे ईमेल नेम दिख रहा है। अब मान लीजिए यहाँ पे मैं जो भी नाम टाइप करूँगा उसके पीछे अपने आप at the rate my big guide dot in लिखा हुआ आ जाएगा। तो मैं यहाँ पे मान लीजिए टाइप कर देता हूँ अभिमन्यु और बस इसको छोड़ देता हूँ ऐसे ही। देखिए मेल नेम हो गया Abhimanyu at the rate my big guide dot in और इसके लिए एक पासवर्ड यहाँ पे मैं क्रिएट कर देता हूँ। तो पासवर्ड मैं यहाँ पे बना देता हूँ कुछ भी जो भी मैं बनाना चाहूँ और इसके बाद मैं इसको यहाँ से क्रिएट कर दूंगा। तो आप देखेंगे यहाँ पे नीचे हमारी एक मेल आईडी आ जाएगी Abhimanyu at the rate my big guide dot in और ये इस समय एक्टिव है और इस ईमेल पर आप पंद्रह जी बी तक जो डेटा है वो आपको मिला है और एक 24 घंटे के अंदर आप यहाँ पे 5000 मेल्स को भेज सकते हैं। अब ये ईमेल अकाउंट आप यूज़ कैसे करेंगे इसको भी थोड़ा सा समझ लेते हैं। तो आप जाएंगे यहाँ वेब मेल वाले ऑप्शन पे या फिर आप जाएंगे मेल डॉट होस्टिंगर डॉट कॉम पे। तो हम मेल डॉट होस्टिंगर डॉट कॉम को ओपन कर लेते हैं। इस तरह का इंटरफेस आपको दिखाई देगा। अब आपको यहाँ पे सिंपल यूज़र नेम डालना है। यूज़र नेम तो आपको पूरा यहाँ पे फिल करना पड़ेगा, Abhimanyu at the rate my big guide dot in और यहाँ पे आपको पासवर्ड डालना है और यहाँ से आपको लॉगिन करना है। तो जब आप पहली बार लॉगिन करेंगे तो आपके पास बहुत ही नीट एंड क्लीन ये इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आपको कुछ बॉक्स दिखाई देंगे, ये इनबॉक्स हो गया, ये आपके ड्राफ्ट मेल के लिए हो गया। यहाँ से आप मेल भेज सकते हैं। यहाँ पे जंक मेल आपको मिल जाएंगे और ट्रैश जो भी आपने किया होगा वो यहाँ पे मिल जाएगा। नई मेल बनाना बहुत आसान है। यहाँ पे आपको कंपोज के बटन पे बस क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद एक मेल बॉक्स आपके सामने आ जाएगा। फ्रॉम तो ऊपर आपका ईमेल एड्रेस आपको दिखाई देगा, जिसको भेजना है उसको आपको टू में टाइप करना है। यहाँ पे आपको सब्जेक्ट टाइप करना है और इसके बाद यहाँ पे आपको आपका मेल लिख देना है। मेल लिखने के बाद सिंपल आपको यहाँ से इसे सेंड करना है। अगर कोई फाइल आपको अपने ईमेल के साथ अटैच करनी है तो यहाँ से आप 25 एमबी तक की कोई भी फाइल अपने ईमेल के साथ में अटैच कर सकते हैं। तो इस तरह से आप होस्टिंगर के ऊपर एक professional email बना सकते हैं और जितने मेल चाहें उतने मेल आप यहाँ से बना सकते हैं। और यहाँ पे आप 100 ईमेल आईडी तक क्रिएट कर सकते हैं। अगर आपकी कंपनी में 100 एम्प्लॉयज़ काम करते हैं तो उनको अलग-अलग ईमेल आईडी आप प्रोवाइड करा सकते हैं। जैसे हेल्प सेक्शन पे अगर कोई व्यक्ति बैठा है तो उसको help at the rate my big guide dot in इस तरह से आप बना सकते हैं। अगर आपका कस्टमर केयर सपोर्ट है तो उसके लिए customer care support at the rate my big guide dot in. तो इस तरह से आप अपने बिजनेस को एक प्रोफेशनल रूप दे सकते हैं। और इसके अलावा अगर होस्टिंगर पे कैसे आपको Hosting खरीदनी है, कैसे आपको डोमेन परचेज करना है, इसकी जानकारी आपको ऊपर आई बटन पे क्लिक करके मिल जाएगी और नीचे डिस्क्रिप्शन में भी मैंने इसका एक वीडियो अलग से बना के डाल दिया है।
तो अगर आपके आसपास कोई सेंटर नहीं है तो आप हमारे प्लेटफॉर्म के थ्रू भी ये सारे कोर्सेज कर सकते हैं। हमारे प्लेटफॉर्म का नाम है PCSkill.in और इससे कोर्स करने का जो तरीका है वो बहुत आसान है। आपको सिंपल नीचे दिए गई जो स्क्रीन पे जो नंबर डिस्प्ले हो रहा है, जो website डिस्प्ले हो रही है, उस पर सिंपल आपको कॉल करना है, website पे जाना है। यहाँ पे बहुत सिंपल रजिस्ट्रेशन फॉर्म आपको फिल करना है। उसके बाद में जो भी कोर्स आप करना चाहते हैं वो कोर्स आप ज्वाइन कर सकते हैं। और इस टाइम पे सभी स्टूडेंट्स के लिए हमने 50% ऑफ का एक ऑफर चला रखा है। आपको सिंपल टाइप करना है NOV21, ये कूपन कोड आपको जो स्क्रीन पे डिस्प्ले हो रहा है, और ये कूपन कोड डालते ही जब भी आप कोई कोर्स परचेज करेंगे तो उसकी फ़ीस बिल्कुल आधी हो जाएगी। आप बिल्कुल आधी फीस के साथ में हमारे सारे कोर्सेज को जो भी आपको पसंद हो वो ज्वाइन कर सकते हैं। तो आशा करता हूं कि ये जो वीडियो है ये आपके ज़रूर काम का रहा होगा। कोर्स को ज्वाइन करने की पूरी डिटेल आपको मैं इस वीडियो में आगे दे देता हूं। यहां से जाइए, इस नंबर पे कॉल करिए और सारी जानकारी प्राप्त करिए। मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।